नमस्कार दोस्तों, आशकी में इमरान खान से भी आगे हैं शहवाँ शरीफ, यह हम इसलिए कहे रहे हैं कि आप पाकिस्तान के नए प्राइम मिनिस्टर की बीविया गिंते रह जाएंगी। पाकिस्तान में सत्ता परिवरतन हो चुका है, इमरान खान के हाथ से प्राइम मंतरी की कुर्सी भी जा चुकी है, विपक्ष एक जुट होकर जीत गया है और इमरान खान को सत्ता छोडने भी को मजबूर होना पड़ा है, पाकिस्तान के नए प्राइम मंतरी शहवाँ शरीफ बन गए उनके हाथों में पाकस्तान का भाविश्य दे दिया गया शहवाज शरीफ काफी मंजे हुए नेता माने जाते हैं वे तीन बार पाकस्तानी पंजाब के मुखे मंतरी भी रह चुगे हैं ऐसे में उनको देश चलाने मुश्किल नहीं होनी चाहिए वैसे आज हम उनके निजी जीवन पर बात करने वाले हैं वो आश्की में इम्रान खान से दो कदम आगे हैं उनकी बीबियों की लिस्ट भी बहुत लंबी है चलिए आपको जानकाई देते हैं पाकस्तान के पूर पीम नवाज शरीफ इन दिनों लंडन में उनके भाई इस समय पार्टी प्यम नवाज को समय रहे वो पार्टी या देक्ष भी है जबकि नवाज की बेटी बरियम अपादाक्ष का पत समय रही है अब पाकस्तान के आपचारी रूप से पीम शहवाज शरीफ बन गया है उन्होंने पीम का दाइत्र समाल भी लिया है शहवाज शरीफ राजनीती में तो काफी अनुभी है साथ ही वो शादियों के मामले में कम अनुभी है उनको शादियों का जाता है इम्रान खान की जहां तीन शादिया हुई थी वहाई शहवाई शरीफ उनसे भी एक कदम आगे है उन्होंने चार नहीं पांस शादिया गी है इसी वज़े से वो पाकिस्तान में काफी मशूर है उनकी पहली शादी 1973 में नुसरत से हुई थी उसके बाद उन्होंने आलिया हनी नाम की महिला से निकाह कर लिया था इस शादी से भी उनका मन निवला इसके बाद फिर उन्होंने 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 निलो फॉर कोसर नाम की महिला से शादी कर ली फिर साल 2003 में तैमीना तुर्णानी से चपचाफ निकारा चाल लिया पाच्वी बार उन्होंने 2012 में कुलसुन हाई से शादी की थी शहवाज अपनी आशी के लिए काफी मशूर है उनके बारे में पाकिस्तान में एक किसा बहुत फेमस है जब वो पाकिस्तान के सीम थे जब उन्होंने पत्नी आलिया को जल्दी घर पहुंचाने के लिए पुरा फलाइवरी बनवा डाला था इसको हनी ब्रिज कहा जाता है शहवाज की दूसी शादी का तो नवा शरीफ ने भी रूत किया था हलाकि वो मानी नहीं थे फिलहाल वो अपनी दो बीवियों के साथ रहते हैं इन में तैमीना और अनुसरत है बागी तीनों को तलाग दे चुके हैं उनका अर्बो रुपे का बिजनिस है जिसको बेटा समालता है उनको कैंसर हो गया था लेकिन वो इस बीमारी को मात दे चुके हैं उनको गाना सुनना और तैरना काफी पसंद है, पाक सेना के साथ शेहवास के काफी अच्छे संबन्द है